स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक कमाल की सस्पेंस मूवी की। अगर आपको suspense movies देखना पसंद है तो इस मूवी को आपको गलती से भी मिस नहीं करना चाहिए। इस मूवी को आपको क्यों देखना चाहिए, इस मूवी में ऐसा क्या खास है, जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक देखिए। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा ये मूवी कहां पर अवेलेबल है हिंदी लैंग्वेज में। जी हाँ, वीडियो पूरी तरह से स्पॉइलर फ्री होने वाली है, तो आपका मूवी का मजा खराब नहीं होगा। आप बिना टेंशन के वीडियो को आखिरी तक देखिए। इस मूवी का नाम है उरु। ये मूवी एक Psychological Thriller मूवी है। आईएमडीबी पर इस मूवी को 5.9 की रेटिंग मिली है। ये मूवी 2017 में रिलीज हुई थी। इस मूवी की कहानी है एक राइटर के बारे में। इस राइटर का मानना है कि वो जो भी कुछ लिखता है वो सच में हो जाता है। आपके समझने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए कि वो किसी चूहा के बारे में लिख रहा है तो असली में वो चूहा उसके सामने आ जाएगा। एक दिन उसके दिमाग में आता है वो एक सीरियल किलर के बारे में लिखेगा और वो एक शांत जगह पर जाता है और वहाँ पर लिखना शुरू करता है एक सीरियल किलर के बारे में। मूवी की असली कहानी शुरू होती है यहाँ से। बुक लिखना शुरू करने के तुरंत बाद ही सच में उसके सामने एक सीरियल किलर आ जाता है। अब ये सीरियल किलर उस राइटर को और उसके वाइफ को मारना चाहता है, तो ये दोनों उस सीरियल किलर से कैसे बचेंगे, बच पाते हैं या नहीं, ये आपको इस मूवी में देखने को मिलेगा। मूवी जब शुरू होगी आपको शुरुआती 20 से 25 मिनट तक ये लगेगा कि आखिर चल क्या रहा है, लेकिन उसके बाद से मूवी की असली कहानी शुरू होगी। और मैं आपको ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि उसके बाद कुछ ऐसा होगा कि आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा। मूवी जैसे ही धीरे धीरे आगे बढ़ेगी, एक के बाद एक ट्विस्ट आते जाएंगे और आपको मूवी देखने में और भी ज़्यादा मज़ा आने लगेगा। इस मूवी का डायरेक्शन एंड स्क्रीन प्ले बहुत ही बढ़िया है। अगर आप थोड़ा सा पेशेंस रख के शुरुआती 30 मिनट देख लेते हैं, उसके बाद आपको मज़ा ही आ जाएगा। फ्रेंड्स, ये कमाल की सस्पेंस मूवी है। आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा कि आखिरी में कुछ ऐसा भी होने वाला है। आप सस्पेंस को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। हाँ फ्रेंड्स, आप चाहे मूवी को कितना भी ध्यान से देखें, आप कितना भी दिमाग लगा लें, फिर भी आप सस्पेंस को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। अगर आपको suspense movies पसंद है तो ये मूवी आपके लिए मस्ट वॉच है। इस मूवी को एक बार जाके जरूर देखना, ये मूवी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। अब मैं आपको बताता हूँ ये मूवी कहाँ पर अवेलेबल है हिंदी लैंग्वेज में। फ्रेंड्स, ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में पेन मूवीज के यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है। इस मूवी को हिंदी में नाम रखा गया है उरु the trap. इस मूवी के एंडिंग में ये मूवी आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर देती है, तो इसीलिए मैं सोच रहा हूँ इस मूवी के एंडिंग एक्सप्लेन के ऊपर एक वीडियो बनाऊँ। तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ मुझे एंडिंग एक्सप्लेन के ऊपर वीडियो बनाना चाहिए या नहीं। बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, और अगर आप हमारे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए इस वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।